क्या आप भी miui 13 का ग्लोबल में आने का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हो? तो भाई यहाँ पे आपका टाइम यहाँ पे होने वाला है पूरा, क्योंकि कुछ लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आए हैं जिसे सपोर्टेड डिवाइसेज के लिस्ट भी निकल के सामने आ गई है कि किस किस को ये देखने को मिलेगा। जैसा कि कुछ दिन पहले ही मैंने अपने telegram पे ये पोस्ट किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि भाई जल्द ही ये ग्लोबल में लॉन्च होने वाला है miui 13, जिससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी सामने आ गए थे, जो कि मैंने आपको टाइम टू टाइम telegram पर प्रोवाइड किया था। लेकिन आज के इस वीडियो में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आया है miui 13 के बारे में कि किन किन डिवाइसेज के लिए ये टेस्टिंग शुरू हो चुका है, वो भी इंटरनली। तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक वॉच करिए और आपको इससे रिलेटेड यहाँ पे सारी जानकारी मिल जाएगी। तो ये है telegram चैनल, जहाँ पे जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आता है ना मैं शेयर कर देता हूँ, तो आप यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हो ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम पे मिल सके। अब बात करें ऑफिशियल न्यूज़ की यानी इन्फॉर्मेशन की, तो आप ये देख सकते हो कि एंड्रॉयड 12 का ट्रैकर है जो कि एम आई के कम्युनिटी पे ही है, जो पोस्ट किया गया है, जो कि ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है। और ये भाई इंडिया में बैन है, तो आपको वीपीएन वगैरह ट्राई करना होगा इसे यूज करने के लिए। जैसा कि आप देख पा रहे हो वीपीएन यहाँ पे साइन दिखाई दे रहा होगा। और यहाँ पे रीजन का कोड नेम वगैरह का डिटेल दिया गया है, जिससे आपको पता चल पाया है कि कौन से रीजन में कौन सा अपडेट आ रहा है। तो एम आई जो है ग्लोबल का है, इंडिया का हमें I N देखने को मिलता है और बाकी अदर का यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तभी कुछ डिवाइसेज का इंटरनल टेस्टिंग शुरू हो चुका है और उम्मीद करता हूँ कि उसके अपडेट के जो फाइलें हैं वो निकल के सामने आए, लीक हो जाएँ, ताकि मैं आपको वीडियो भी दे पाऊँ। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे दो तीन डिवाइसेज आपको देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखाई देता है Mi 11i, जो कि एम आई के रीजन का है, यानी एम आई क्या है हमारा ग्लोबल। तो सारे यहाँ पे ग्लोबल के ही लिस्ट है, अब इंडिया और बाकी अदर कंट्री के नहीं आए हैं। बट जब ग्लोबल का आ रहा है तो बैक टू बैक हमें इंडिया का भी देखने को मिलेगा, तो ये गुड न्यूज़ होने वाली है। उसके बाद सेकंड डिवाइस आता है हमारा Mi 11 अल्ट्रा, जो कि पायलट टेस्टर के रूप में यहाँ पे है, जो भाई काम चालू हो चुका है, यानी इंटरनल टेस्टिंग होने वाला है। और फिर है हमारा Mi 11, उसके बाद नोट 10 और नोट 10 pro। तो ये जितने भी डिवाइसेज हैं ना ग्लोबल के हैं और इन पर टेस्टिंग शुरू हो चुका है, तो ये गुड न्यूज़ है। और भाई इनके भी कोई भी अपडेट निकल के बाहर आते हैं ना तो आपको वीडियो में हंड्रेड परसेंट प्रोवाइड करूँगा हैंड टू हैंड, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। और एक और अभी एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन निकल के आया है, जिससे हमें ये पता चलता है कि Redmi का जो Note 10 Pro global का डिवाइस है उसके लिए OT update भी रोल आउट हो चुका है, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो स्क्रीनशॉट में, जो कि 13.0.2 है, 3.1 जीबी का है। और ये कोई फेक नहीं है, ना ही एडिटेड है, ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो ऑफिशियल जो कम्युनिटी का पोस्ट है इसमें भी Note 10 Pro को मेंशन किया गया है। तो इनमें से कोई भी डिवाइस का आप यूजर हो ना तो भाई काफ़ी लकी होने वाले हो, क्योंकि सबसे पहले miui 13 मिलेगा, इसके बाद धीरे धीरे जो सभी के लिए रोल आउट होना शुरू होगा। और अभी ग्लोबल में लॉन्च नहीं हुआ है इसलिए इंटरनल टेस्टिंग है, लेकिन जैसे ही लॉन्च होगा ना तो नॉर्मल और रैंडम यूजर्स को भी मिलना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से काफ़ी एक्साइटिंग हमें फीचर्स देखने को मिल सकते हैं miui 13 की ओर से। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा वेट है miui 13 के अंदर एंड्रॉयड 12 का थीमिंग फीचर्स को ऐड होने का, कि कैसे वो ऐड होता है। साथ साथ जो ये फीचर्स मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ना, ये हमारे ग्लोबल में या इंडिया में देखने को मिलते हैं या नहीं, इसके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। क्या आप हो?
या नहीं, बताना ज़रूर। हमें पता है कि भाई चाइना में जितने भी फीचर्स आते हैं ना उसके थर्टी परसेंट ही ग्लोबल और इंडिया में देखने को मिलते हैं, लेकिन भाई एक उम्मीद तो है कि इतने अच्छे अच्छे फीचर्स जो देखने को मिले हैं वो शायद ग्लोबल और इंडियन यूजर्स को भी मिले, लेकिन ये तो भाई लॉन्च के बाद ही हमें पता चल पाएगा। और इनके अपडेट के वीडियो के लिए भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड कर सकूँ। बस आज के लिए यही छोटा सा इन्फॉर्मेशन था, पसंद आया तो लाइक करें, सपोर्ट के लिए भाई शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आप लोग भाई वीडियो देखते हो और निकल लेते हो पतली गली से, भाई थोड़ा मोटी गली से जाओ ना, थोड़े बहुत शेयरिंग को साथ में लेके जाओ, इधर उधर फैला दो, हमें भी थोड़ा सा बेनिफिट होगा, खुशी मिलेगी और नेक्स्ट टाइम काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग न्यूज़ आपके लिए लेके आने की कोशिश करूँगा। So thanks for watching, bye bye.